हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सारे लोग। मैं हूं गौरव और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपना फेसबुक अकाउंट कैसे डिलीट कर सकते हैं। तो मैं आपको बताऊं, पहले थोड़ी जो प्रोसेस थी वो लंबी थी, लेकिन अभी फेसबुक ने इसे काफ़ी सिंपल बना दिया है। तो यहाँ पे देखो, रिसेंटली जो अपडेट आया हुआ है वहाँ पे आपको क्या करना है, आप अपना फेसबुक अकाउंट जो है उसको ओपन कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए, मैंने फेसबुक ओपन कर लिया। इसके बाद आपको क्या करना है, बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, जिस प्रोसेस से अगर आप जो मैं आपको बताने वाला हूँ तो आप अगर फॉलो करते हैं तो बहुत ही जल्दी आप दो मिनट के अंदर अपने फेसबुक अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, ये मेरा एक फेसबुक अकाउंट है गौरव गुप्ता के नाम से। तो यहाँ पे देखिए, मुझे इसको डिलीट करना है। तो यहाँ पे मुझे क्या करना होगा, आप बैक जाइए और बैक जाने के बाद यहाँ पे देखिए आपको ऊपर थ्री लाइन दिखेगी, आपको इसको क्लिक करना होगा। इसको क्लिक करने के बाद आप जिस प्रोफाइल को डिलीट करना चाहते हैं, जिस अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं, उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए, ये gaurav kumar gupta के नाम से जो प्रोफाइल है इसे मुझे डिलीट करना है। तो यहाँ पे देखो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे फिर से आपको देखो थ्री लाइन पे जाना है और यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, नीचे जाना है और नीचे जाने के बाद आपको देखो एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सेटिंग एंड प्राइवेसी, आपको इसको क्लिक करना होगा। इसको जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सेटिंग्स का। तो यहाँ पे ये नए जो अभी अपडेट आया है यहाँ से आप डिलीट कर सकते हैं, पहले ऑप्शन कुछ अलग थे। तो आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना होगा। जैसे आप सेटिंग्स पे क्लिक करते हैं तो देखो आपको पहले नीचे जाना होता था और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिला करता था डिलीट करने का अकाउंट, या फिर यहाँ से आप डीएक्टिवेट भी कर सकते थे। लेकिन अब आपको ऊपर ही देखने को मिलेगा, सबसे ऊपर आपको देखने को मिल रहा होगा मेटा अकाउंट सेंटर। तो यहाँ पे आप कहीं पे भी क्लिक कर देंगे इस सेक्शन में। यहाँ पे देखो see more in account centres पे मैं क्लिक कर देता हूँ। इसको जैसे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जितने भी आपके प्रोफाइल बने होंगे, चाहे फेसबुक प्रोफाइल या Instagram प्रोफाइल, तो यहाँ से आप उसे डिलीट कर सकते हैं। तो मेरे पास सिर्फ एक ही फेसबुक अकाउंट है, मेरा फेसबुक प्रोफाइल है। तो यहाँ पे देखो ये मुझे देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे इसके बाद आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, देखो अकाउंट सेटिंग का। तो यहाँ पे काफ़ी सारे आपको ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, जैसे होगा accounts, personal details, password and security, your information and permission, ad preferences और पेमेंट्स। तो यहाँ पे देखो आपको पर्सनल डिटेल्स पे क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे मैं पर्सनल डिटेल पे क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे जितनी भी आपकी पर्सनल डिटेल है वो देखने को मिलेगी। अब यहाँ पे देखो आपको सबसे नीचे एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा अकाउंट ऑनरशिप एंड कंट्रोल्स, तो आपको इसको क्लिक करना होगा। इसको जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपके पास देखो दो ऑप्शन आ रहे हैं। पहला है मेमोरलाइजेशन। इसका मतलब ये होता है कि अगर आप मान लो कभी आप की डेथ हो गई, खुदा ना खास्ता आपकी डेथ हो गई, या किसी का भी प्रोफाइल है जो वो चाहता है कि जब मैं मेरी डेथ हो जाए तो इसके बाद जो मेरा फेसबुक अकाउंट है उसमें कोई दूसरा भी यहाँ पे पोस्ट कर पाए, तो ये आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना है। लेकिन अगर आपने ठान लिया है कि आपको अपने जो अकाउंट है उसे डीएक्टिवेट करना है या डिलीट करना है, तो यहाँ पे आपको नीचे वाले सेकंड ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे मैं डीएक्टिवेशन और डिलीटेशन पे क्लिक करता हूँ। इसको क्लिक करने के बाद यहाँ पे जितनी भी प्रोफाइल होगी आपको देखने को मिलेगी। तो हमको ये जो पहली प्रोफाइल है और यहाँ पे हमारे पास एक ही प्रोफाइल है, तो यहाँ पे हमको इसको सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं gaurav kumar gupta फेसबुक, तो हमको इसको क्लिक करना होगा। इसको क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो आपको दो ऑप्शन आ रहे हैं।
एक है डीएक्टिवेट अकाउंट और एक है डिलीट अकाउंट। तो देखो होता क्या है, अगर आप चाहते हो, अगर आपकी पढ़ाई चल रही है तो आप सोच रहे हो कि मैं कुछ टाइम के लिए डीएक्टिवेट कर देता हूँ, फिर अगर मेरा मूड बनेगा या मेरा जो एग्जाम है वो ख़त्म हो जाता है तो फिर मैं इसे फिर रीएक्टिवेट कर लूँगा, तो आप डीएक्टिवेट अकाउंट पर क्लिक कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हो मूड बना लियो कि भैया मुझे परमानेंटली अपने फेसबुक पे अकाउंट जो है उसको डिलीट करना है, तो फिर आपको डिलीट अकाउंट पर क्लिक करना होगा। तो मैं दोनों तरीका आपको बता देता हूँ। देखो अगर आपको डीएक्टिवेट करना है तो डीएक्टिवेट पर सेलेक्ट कर लीजिए और कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे तो ये डीएक्टिवेट हो जाएगा। अगर आपको डिलीट ही करना है तो आप डिलीट पे क्लिक करिए और इसके बाद कंटिन्यू पे आप क्लिक करिए। तो इसके बाद ये आपसे काफ़ी सारे ऑप्शन पूछता है कि भैया आप क्यों डिलीट करना चाहते हो। तो यहाँ पे आपके पास काफ़ी सारी चीज़ें हैं, जैसे I spend too much time on Facebook, मतलब मेरा बहुत ज़्यादा टाइम फेसबुक के अंदर बर्बाद होता है, इसलिए मैं इस फेसबुक अकाउंट को डिलीट करना चाहता हूँ। या फिर I have a privacy concern, I don't feel safe on Facebook, my account was hacked. तो जो भी आप सेलेक्ट करते हैं यहाँ पे ये आपके पास और काफ़ी सारे ऑप्शन रख देगा, लेकिन आपको तो भैया डिलीट करना है। तो यहाँ पे देखो I spend too much time on Facebook, इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ। इसके बाद मैं करूँगा भैया कंटिन्यू कि मुझे तो डिलीट ही करना है। इसके बाद ये बोल रहा है आपको कि अगर आपका टाइम ज़्यादा स्पेंड हो रहा है तो हमारे पास काफ़ी सारी चीज़ें हैं कि हम आपके टाइम को बचा सकते हैं, बट हमको डिलीट ही करना है तो हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, राइट। इसके बाद यहाँ पे देखिए आपको ये फिर से ला के दे देगा कि भैया अगर आपका मूड चेंज होगा तो अभी डीएक्टिवेट कर लो। हमको डीएक्टिवेट नहीं करना है क्योंकि हमने मूड बना लिया है कि हमको डिलीट ही करना है। अब यहाँ पे देखो आपको एक चीज़ और दे रहा है कि आपका जो पोस्ट है उसे सेव कर लो, या फिर आपने जो भी चीज़ें रखी है डाउनलोड कर लो उसको, या फिर आपका कोई और फेसबुक अकाउंट है तो आप जो आपका डेटा है उसे ट्रांसफ़र कर लीजिए। लेकिन हमको कुछ भी नहीं करना है, हमको डायरेक्टली डिलीट करना है, तो कंटिन्यू पे हम क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपसे वो पासवर्ड मांगेगा और जैसे ही आप पासवर्ड डालेंगे तो आपका फेसबुक अकाउंट डिलीट हो जाएगा। जैसे यहाँ पे मैं पासवर्ड डाल देता हूँ, जो भी मेरे फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड है वो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। इसके बाद मैं यहाँ पे देखिए कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे जो मेरा फेसबुक अकाउंट है यहाँ पे देखिए डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पे ये बोल रहा है कंफर्म परमानेंट अकाउंट डिलीटेशन, तो यहाँ पे हम डिलीट अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो जो हमारा फेसबुक प्रोफाइल है वो यहाँ से परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ये डिलीट हो गया और हम फेसबुक के बाहर आ गए। तो इस तरीके से आप अपने फेसबुक अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आज की इस वीडियो से आपको थोड़ी सी हेल्प जरूर मिली होगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर करें और मुझे कमेंट करके प्लीज जरूर बताना कि आप अपना फेसबुक अकाउंट क्यों डिलीट करना चाहते थे, और आपके कमेंट का मुझे इंतजार रहेगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज की वीडियो आपको बहुत ही पसंद आई होगी। तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें और मन में किसी प्रकार का कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं और बता सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।